कि नमस्ते साथियों कि आज कि एंडिये की मिटिंग हुई थी और जैसे आप सुर्फ जानते हैं कि एंडिये के सभी सामसदोंने और एंडिये से जुड़े हुए सभी राजने दिख्दलोंने सर्वसम्मति से मुझे नेता चुन करके एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी दी है मैं एंडिये के सभी साथियों का रदे से बहुत बहुत आभार व्यर्ट करता हूं और एंडिये के सभी प्रमुखनेताओं ने आज राश्पति जी को मिल करके इस निरे की जानकारी भी दी और बाद में राश्पति जी के सुचन पर मैं आज अभी उनसे मिलने आया था राश्पति जी ने मुझे पदनामित प्रधान मंत्री के रूप में पत्र दिया है और सपत मंत्री परश्यत के सपत के लिए आगे की कारवाहि के लिए मुझे सुचित किया है मैं हो सके उतना जल्दी आगे की तारवाय की जानकारिया आदर नियराख्पती जी को पहुंचाऊंगा स्वाबावी के एक देश एक बहुत बड़ा प्रचंड जन्मत दिया है और इन जन्मत के साथ जन आदेश के साथ जन अपेक्षाएं भी जुड़ी हुई है हमारी सरकार नए भारत के निर्मान के लिए और विशेश करके 2022 जब आजादी के 75 साल देश मनाने जा रहा है यह आउसर अपने आप में 130 करोड देश वाचिव का आउसर बने आजादी के अंदोलन बज़े से हर देश वाची को इनको संकल्प करता हुथा देश के लिए समाज के लिए भविश के लिए कुछ करने के लिए संकल पकरें और जीवन में उसको उतार करके दिखाएं ऐसा आउसर 2022 हमारे सामने है ये वर्ष मात्मा गांदी के 150 विजयनती का भी है और ये वर्ष गुरु नानक देवजी के 550 विवर्ष का भी है और एक प्रकार चे बहुत ही सुभग अवसर का एक कारकाल है और विश्वकी जो स्थिति उसमें भी भारत के लिए नेक संभावनाई लेकर के समय आया है उन अवसरों को हम घमा न दें उन अवसरों का अधिक्तम भाइदा लेने के लिए भारत को हम सज्ज करें देश की आवश्यक्ताओं की पूर्ती का जो वातावरण है उसमें हम बल प्रदान करें उन बातों को लेकर के आने वाले दिनों में सरकार अपना काम तेजगती से आगे भढ़ाएगी हम नहीं चाहते हैं कि एक पल भी विराम का जाएं चरएवेती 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 के मंत्र को साकार करते हुए चलते रहें, आगे बढ़ते रहें, धे प्राप्त करते रहें, इस मिजाज के साथ नई शरकार भी काम करें, उस संकल्प को मैं फिर एक बार देश के सामने दोहराता हूँ, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, एक ऐसा मंत्र हैं, जो भारत के हर खेत्र के विकास के लिए, सर्वसमावेशक विशायक के विकास के लिए, बहुत उत्तम रहत दिखाता है, सबकी सुरक्षा और राश की सम्रुद्धी, उसके प्रतिवी प्रतिविद्धता के साथ हम सबको आगे बढ़ना है, पिर एक बार देश वास्यों का धन्यवाद करते हुए विश्वाद दिलाता हूँ, कि नई सरकार आपके सपनों को साकार करने के लिए, आपके आशा पाक्षाओं को पूर्ण करने के लिए, कोई कसन नहीं छोड़ेगी, बहुत दन्यवाद, तैंक्यू.